अगर आप भारत, पाकिस्तान या नेपाल से हैं और Kuwait जाना चाहते हैं तो ये खबर आपके काम की है। नमस्कार, मैं हूं प्रिया झा और स्वागत है आपका Gulfpedia में। खाड़ी देशों में Kuwait भी एक ऐसा देश है जहां नौकरी करके आप अच्छा पैसा कमा सकते हैं। Kuwait की करेंसी दिनार है और वही अगर हम करंट रेट की बात करें तो फिलहाल एक दिनार में दो सौ उनसठ रुपया होता है। यानी कि अगर आप Kuwait में 2000 दिनार की भी सैलरी कमा लेते हैं तो वह भारतीय रुपए के अनुसार लगभग साढ़े चार लाख से लेकर पाँच लाख तक की होती है। इतनी सैलरी आपको भारत में किसी भी आम जॉब में नहीं मिल सकती है। Kuwait में आप छोटी से छोटी नौकरी करके भी ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं। वहाँ छोटे-छोटे कामों में अच्छी सैलरी मिलती है, इसीलिए Kuwait कामगारों की पसंद देशों में से एक है। अगर हम फिलहाल की बात करें तो अभी करंट में Kuwait में करीब 10 लाख भारतीय नागरिक रहते हैं। तो चलिए आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आप Kuwait कैसे जा सकते हैं, आपको Kuwait जाने के लिए क्या करना होगा, Kuwait जाने में आपको कितना पैसा लगेगा, Kuwait जाने के लिए किन-किन दस्तावेजों की ज़रूरत पड़ेगी इत्यादि बातों को। मगर उससे पहले आप हमारे पेज को फॉलो कर लीजिए ताकि आप तक ज़रूरी जानकारियां पहुंचती रहे, या फिर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जिससे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि आप Kuwait कैसे जा सकते हैं। दरअसल आप Kuwait घूमने के लिए भी जा सकते हैं, रोजगार की तलाश में भी जा सकते हैं। Kuwait जाने के लिए आपको अरबी आना चाहिए, साथ ही आपके पास पासपोर्ट और वीज़ा होनी चाहिए। इसके बाद ही फ्लाइट की टिकट लेकर आप Kuwait जा सकते हैं। Kuwait जाने के लिए सबसे पहले आपको वीज़ा और पासपोर्ट बनवाना पड़ेगा। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि आखिर वीज़ा और पासपोर्ट कैसे बनता है। पहले बताते हैं कि आप पासपोर्ट कैसे बनवा सकते हैं। दरअसल पासपोर्ट बनवाने के लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आवेदन के लिए सबसे पहले पासपोर्ट सेवा की वेबसाइट पर जाएं और वहां पर एक नए यूज़र वाले बॉक्स पर क्लिक करें, या आपको रजिस्ट्रेशन पेज पर लेकर जाएगा। जब पासपोर्ट सेवा की वेबसाइट पर जाएं, आप जिस शहर में रह रहे हैं उसका पासपोर्ट ऑफिस सेलेक्ट कर लें। या भी सुनिश्चित करें कि आपने अपना नाम वैसे ही लिखा हो जैसे कि आपके डॉक्यूमेंट्स पर लिखा गया हो। फॉर्म पर बाकी हिस्सा बेहद ही आसान है, ये किसी और वेबसाइट पर साइन अप करने से अलग नहीं है। जब काम पूरा हो जाए तब रजिस्टर कर क्लिक कर ले। अब जब आपने अपना अकाउंट क्रिएट कर लिया है तो पासपोर्ट सेवा की वेबसाइट पर जाएं, हरे रंग वाले लॉगिन बटन पर क्लिक करें, अपना ईमेल आईडी लिखें और कंटिन्यू पर क्लिक करें।
Apply for fresh passport, reissue of passport पर क्लिक करें। फिर आगे की स्टेप्स कंप्लीट कर फॉर्म सबमिट कर दे और उसकी रिसीविंग निकाल ले। आपको बता दें कि पासपोर्ट बनवाने में सरकार ने 1500 से लेकर 2000 रुपए तक की शुल्क निर्धारित कर रखी है। साधारण तरीके से पासपोर्ट बनवाने के बाद आपको आपका पासपोर्ट लगभग 30 से 40 दिनों के बाद मिलता है। इसके लिए आपकी उम्र 18 वर्ष के ऊपर होनी चाहिए, यानी कि पासपोर्ट बनवाने के लिए जो उम्र निर्धारित रखी गई है वो है 18 वर्ष। चलिए अब आपको बताते हैं कि आप Kuwait में जाने के लिए वीज़ा कैसे बनवा सकते हैं। Kuwait में कई प्रकार की वीज़ा लोगों को दी जाती है, जिसमें पर्यटन e visa, visit visa, residence visa, transit visa, entrance visa और इसके अलावा वर्क वीज़ा के साथ कई अन्य वीज़ाएँ भी है। पर्यटन ई वीज़ा जो लोग घूमने फिरने के लिए Kuwait आना चाहते हैं उन्हें दी जाती है। विजिट वीज़ा, इस प्रकार का वीज़ा Kuwait का प्रयोग आमतौर पर वो लोग करते हैं जो उस देश में इलाज या फिर सेमिनार या फिर अन्य किसी विशेष कारणवश चाहते हैं। रेसिडेंस वीज़ा, इस Kuwait Visa का प्रयोग आमतौर पर सरकार अपने देश में पर्यटन और अपने देश की जीडीपी को बढ़ाने के लिए यूज़ करती है। इस वीज़ा का प्रयोग करके कोई भी व्यक्ति Kuwait में लंबे समय तक एक मेहमान की तरह रह सकता है। इस वीज़ा की अवधि दो से तीन सालों से लेकर दस साल तक की होती है। ट्रांजिट वीज़ा, यह Kuwait Visa का एक खास वीज़ा है। ये एक ऐसा वीज़ा है जो बहुत कम अवधि के लिए वैध होता है। इस वीज़ा का मुख्यतः आपकी राष्ट्रीयता और जिस देश में आप जा रहे हैं उसे देखते हुए इस वीज़ा को दिया जाता है। Kuwait work visa, यह वीज़ा उन लोगों को दिया जाता है जो Kuwait में काम करने के पर्सपेक्टिव से जाते हैं। चलिए अब आपको बताते हैं प्रोसेस वीज़ा अप्लाई करने का। किसी भी देश में पर्यटन या फिर व्यापार के उद्देश्य की पूर्ति के लिए उसी देश की राजधानी में उस देश का एक प्रतिनिधि मौजूद होता है, जिसे आम भाषा में हम एम्बेसी कहते हैं या दूतावास के नाम से भी उसे जानते हैं। यदि आप दूतावास के माध्यम से वीज़ा लेना चाहते हैं तो आप Kuwait एम्बेसी से बात करके ले सकते हैं। उसके लिए जो भी प्रोसेस होगा उसे आपको फॉलो करना होगा और उसी के हिसाब से आप वीज़ा ले सकते हैं। वहीं एक दूसरी सुविधा भी होती है जिसे हम ऑनलाइन प्रक्रिया के नाम से जानते हैं। तो चलिए ऑनलाइन तरीके से आप वीज़ा का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं हम आपको बताते हैं। सबसे पहले आपको वीज़ा के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरना होता है, उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट सबमिट करने होते हैं, उसके बाद बारी आती है इंटरव्यू की। दरअसल ऑनलाइन आवेदन देते समय आपको नाम, पता, जन्म स्थान इत्यादि विशेष बातों को ध्यान में रखना होता है और फॉर्म को फिल करना होता है। आवेदन करने के पश्चात हमें दूसरे चरण में कुछ ज़रूरी दस्तावेज, डॉक्यूमेंट्स जो होते हैं उन्हें सबमिट करना होता है। ऑनलाइन आवेदन देने के बाद बारी आती है विभिन्न दस्तावेजों को जमा करने की। इसके लिए आपके पास नवीनतम फोटो के साथ इसका फॉर्मेट JPEG में होना चाहिए। वहीं फ़ोटो 10 केबी से 300 केबी के बीच में होनी चाहिए। इस बात का ध्यान रखें कि जिस फॉर्मेट में आपसे फ़ोटो मांगा गया हो उसी फॉर्मेट में देने का प्रयास करें। हमसे ज़्यादा लोग इंटरव्यू में काफ़ी घबरा जाते हैं, लेकिन घबराने की ज़रूरत नहीं है। दरअसल एम्बेसी में बैठे दूतावास आपसे बस यही जानना चाहते हैं कि आप विदेश में किस काम से जा रहे हैं और जिस काम से जा रहे हैं क्या आप उसके लायक हैं या नहीं, ये उनकी ड्यूटी होती है। तो आप घबराएं नहीं और आराम से जवाब देने की कोशिश करें। वर्तमान पासपोर्ट और इसी के साथ पुराने पासपोर्ट, एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो, वीज़ा, भुगतान रसीद, मूल इंटरव्यू की नियुक्ति पत्र, ये तमाम दस्तावेज हैं जो आपको वीज़ा बनवाने में जिनकी ज़रूरत पड़ती है। चलिए अब आपको बताते हैं कि Kuwait जाने में आपको कितना पैसा लगता है, मगर उससे पहले आप हमारे पेज को फॉलो कर लीजिए ताकि आप तक ज़रूरी जानकारियां पहुंचती रहे, या फिर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहे। Kuwait जाने का खर्चा इस बात पर निर्भर करता है कि आप कितने दिन के लिए Kuwait जा रहे हैं। वहीं Kuwait के लिए वीज़ा बनवाने में आपको ग्यारह हज़ार से लेकर अट्ठाईस हज़ार तक का पैसा लग सकता है। वहीं रहने खाने का आपको अलग से चार्ज देना पड़ेगा। Kuwait के लिए दिल्ली से किराया लगभग सत्रह हज़ार रुपये है, लेकिन और भी सस्ते दाम में टिकट पाने के लिए आप ट्रिप सवारी को विजिट कर सकते हैं। ट्रिप सवारी एक वेबसाइट है जहां सस्ते दामों में आपको टिकट्स मिलते हैं। तो ये रही तमाम जानकारियाँ Kuwait जाने को लेकर। जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए बने रहिए Gulfpedia पर। हम एक बार फिर से मिलेंगे ऐसी ही कोई नई अपडेट्स और जानकारी के साथ आपको इसी चैनल पर। धन्यवाद।